Hello students, Shri Ananta tutorial arts group में आपका स्वागत है। आज हम लोग एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं Computer साइंस सब्जेक्ट को लेके, क्योंकि ऑलमोस्ट जितने भी वन डे एग्ज़ाम है आपके, जैसे अब तो एसएससी में भी शायद क्वालिफाई कर दिया है, फिर आपका bank हो गया, CHSL हो गया, RRB हो गया, जितने भी आपके एक दिन के एग्ज़ाम है, वन डे एग्ज़ाम है, उन सब में Computer जो है बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट प्ले कर रहा है, रोल प्ले कर रहा है। तो Computer के बेसिक को अभी जो आज हम लोग जो सीरीज शुरू कर रहे हैं कंप्यूटर्स के वीडियो लेक्चर की, उसको अगर आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते रहेंगे तो ये जो वन डे वाले एग्जाम है जितने भी उसमें जो Computer से क्वेश्चन है उसमें आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो कंप्यूटर्स के, के अंदर जो देखिए आपको जो step by step topic wise जो चीज़ें पढ़नी है, जो कवर करना है, वो जैसे पहला तो है आपका introduction of computer, introduction of computer, ठीक है। इसके अंदर हम डिटेल ये पढ़ेंगे कि भाई Computer क्या होता है। जैसे काफ़ी काफ़ी हमारे स्टूडेंट्स जो है, हालांकि आज के डेट में Computer के बारे में हर कोई जानता है, हर कोई उससे एटलीस्ट इतना तो जानता है कि Computer में क्या होता है, लेकिन Computer इंट्रोडक्शन टू Computer में हम लोग ये बात करेंगे कि Computer के बेसिस कहाँ से ये जनरेट हुआ, कहाँ से इसका ओरिजिन हुआ, कैसे Computer जो आज के डेट में आप देख रहे हैं वो कैसे पिक्चर में आया, ये सारी चीज़ें हम लोग इस टॉपिक में पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर्स में, एक तरह से हिस्ट्री, जनरेशन और ये सारी चीज़ें। सेकेंड है आपका computer architecture, computer architecture, architecture computer architecture में जैसे आपको मालूम है आर्किटेक्चर मतलब संरचना, तो Computer कैसे बनता है, क्या-क्या उसके मेन पार्ट्स होते हैं, ठीक है, क्या हार्डवेयर होता है, क्या सॉफ्टवेयर होता है, तो वो सारी चीजें हम लोग सेकेंड चैप्टर में पढ़ेंगे Computer आर्किटेक्चर में। और इसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो आता है आपका इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, कि input and output devices. Input output devices क्या होती हैं कि देखिए Computer बेसिक क्या होता है, Computer सिंपली एक मशीन है। Computer चाहे जितना पावरफुल हो जाए लेकिन उससे कोई भी काम कराने के लिए आपको इंस्ट्रक्शन देना पड़ेगा, आपको कमांड देना पड़ेगा, मींस आपको बोलना पड़ेगा उसको, कोई भी का, भले वो एक सेकंड में दस लाख काम कर देता हो, एक सेकंड में एक लाख काम कर देता हो, ठीक है, इतना पावरफुल है, लेकिन उन कामों को करने के लिए आपको कमांड देना पड़ेगा। अनटिल अनलेस आप कमांड नहीं दोगे, कितना भी पावरफुल Computer है वो आपका कुछ नहीं कर पाएगा। तो उन कमांड्स को देने के लिए, कमांड मतलब सिंपल, सम, आप सिंपल लैंग्वेज में समझ लीजिए आदेश, उन ऑर्डर को देने के लिए आपको इनपुट डिवाइसेस की जरूरत पड़ती है कि हम कैसे देंगे। हम कीबोर्ड से टाइप करेंगे वो चीज़, हम माउस से क्लिक करेंगे, हम लाइट पेन से लिखेंगे, कैसे करेंगे। और उसके बाद Computer अपनी प्रोसेसिंग करने के बाद जो रिजल्ट देगा वो कहाँ पे देगा, तो वो सारी डिवाइसेस जो होती हैं वो आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। जैसे मॉनिटर हो गया आपका, ठीक है, जब जब भी हम Computer पे कुछ करते हैं तो वो चीज़ हुई कि नहीं हुई वो हम कहाँ देखते हैं, Computer के मॉनिटर पे। तो वो चीज़ हम देखते हैं आउटपुट डिवाइसेस पे। तो थर्ड चैप्टर में हम लोग इसकी स्टडी करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका Computer मेमोरी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, Computer मेमोरी, ठीक है, कि Computer में कैसी मेमोरी होती है, कौन सी प्राइमरी मेमोरी होती है, कौन सी सेकेंडरी मेमोरी होती है, डाटा कहाँ स्टोर होता है, कब तक स्टोर रहता है, कहाँ पे स्टोर रखना सेफ होता है, ठीक है। और भी कई चीज़ें हैं कि लोग कहते हैं भाई पुराना Computer हो गया, इस पर ये सॉफ्टवेयर नहीं चलेगा, ये सारी जो बेसिक चीज़ें हैं, तो ये आपको एक जनरल जो कॉन्सेप्ट है वो भी आपको क्लियर होता रहेगा, जो आपको डेली रूटीन में फायदे के लिए एज वेल एज Computer आपके कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स आएंगी, जो भी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस आएंगी, वो हम आपको लिखवाते भी रहेंगे और उन टर्म्स को भी लिखवाते रहेंगे। तो अगर आप step by step video lecture की सीरीज को फॉलो करेंगे तो आपको किसी भी कंपटीशन में as far as computer questions are concern आपको प्रॉब्लम नहीं होनी है। ठीक, फोर्थ चैप्टर होगा आपका Computer मेमोरी का। नेक्स्ट आप आ जाइए, नेक्स्ट है डाटा रिप्रेजेंटेशन। नेक्स्ट है डाटा रिप्रेजेंटेशन। डाटा रिप्रेजेंटेशन के अंदर हम लोग ये पढ़ेंगे कि भाई जब हम Computer के साथ डील कर रहे हैं तो डाटा कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, बाइनरी फॉर्म में वन जीरो से या किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं, Computer उसको कैसे समझता है, कितने तरह की कोडिंग फॉर्मेट होते हैं, E B C D I C code है, बी सी डी कोड है और आपका आस्की कोड है। ये सारी चीजें हम लोग मीन्स डाटा रिप्रेजेंटेशन मतलब कि Computer को जो भी हम कमांड देते हैं वो हम किस फॉर्म में देते हैं और उसमें कौन-कौन से स्टैंडर्ड फॉर्मेट यूज किए जाते हैं, उन फॉर्मेट्स का क्या नाम है, उन कोड्स को हम क्या कौन सा कोड बोलते हैं, वो सारी चीजें हम लोग चैप्टर नंबर फिफ्थ में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आप आ जाइए चैप्टर नंबर सिक्स में हम लोग डिस्कस करेंगे Computer सॉफ्टवेयर, ठीक है ना, क्योंकि Computer हार्डवेयर जो है ये आर्किटेक्चर के अंदर आ, आ जाएगा, इसको आप चाहे तो लिख सकते हैं हार्डवेयर।
जो हार्डवेयर पार्ट होंगे वो इसके अंदर कवर हो जाएगा। तो छठे में हम लोग करेंगे नेक्स्ट छठे चैप्टर में Computer सॉफ्टवेयर, ठीक है, कि Computer सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, हार्डवेयर क्या होते हैं। पहले तो ये भाई हार्डवेयर आप सिंपली समझ लीजिए वो फिजिकल पार्ट Computer का जो आपको दिखता है वो तो हो गया हार्डवेयर, ठीक है। लेकिन सॉफ्टवेयर क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर वो पार्ट है वो जो आप देख नहीं सकते हैं, वो Computer के ऊपर इंस्टॉल किया जाता है। ये सब इंस्टॉल करना क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, किस कितने तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं, ये सारी चीजें हम लोग डिटेल में इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे Computer सॉफ्टवेयर में। अब आप नेक्स्ट आ जाइए, सेवेंथ चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे operating system. Operating operating systems operating systems क्या होते हैं, ओएस, ये भी एक तरह का सॉफ्टवेयर ही होता है, लेकिन इसको हम, ये सबसे इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर होता है, इसलिए इसको अलग से डिस्कस करना जरूरी है, क्योंकि बगैर ऑपरेटिंग सिस्टम के Computer नहीं चलेगा। आप सिंपली आप ऐसे समझ लो कि जैसे आपके पास कोई कार है, आपके पास कोई भी व्हीकल है, कुछ भी है, अगर आप उस पर उसका फ्यूल नहीं है आपके पास, अगर आपके पास कार है और पेट्रोल नहीं है उसका, या अगर डीजल गाड़ी है तो डीजल नहीं है, तो वो बेकार है। ऐसी Computer को चलने के लिए, Computer को काम करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम का होना जरूरी है। तो सातवें चैप्टर में हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम कितने तरह के होते हैं, क्या होते हैं, कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम किस Computer पे इस्तेमाल होते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग डीप डिटेल में ऑपरेटिंग सिस्टम वाले चैप्टर में डिस्कस करेंगे। अब उसके बाद नेक्स्ट आ जाइए, एट्थ चैप्टर में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे। एट्थ चैप्टर में हम कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम ही होते हैं, जैसे जो सबसे आप सब लोग जानते होंगे माइक्रोसॉफ्ट विंडो, जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, ठीक है। इसको कई जगह आप देखेंगे एम एस विंडो भी कहा जाता है, एम एस विंडो ये भी कहा जाता है। तो एम एस विंडोज के क्या फीचर होते हैं, उसमें कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, विंडो एक्सप्लोरर क्या होता है, ये क्या होता है, वो सारी चीजें हम लोग माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के अंदर डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका नाइन्थ चैप्टर आएगा वो आएगा आपका डाटाबेस कॉन्सेप्ट, ठीक है।
डाटाबेस कॉन्सेप्ट। तो देखिए अब इसमें बात आती है डाटाबेस ही क्या होता है, यही अभी नहीं क्लियर है। डाटाबेस का मतलब कई तरह के डेटा का collection, that is called database. ठीक है, तो डेटाबेस कॉन्सेप्ट मतलब कई तरह के डेटा का कलेक्शन का मतलब ये हो गया, जैसे हमने कहा कि मान लीजिए कोई कॉलेज है, कोई स्कूल है, उसके अंदर एक हज़ार स्टूडेंट पढ़ते हैं। अब एक हज़ार स्टूडेंट्स का name, father's name, roll number, date of birth, address, phone number, mobile number और भी तमाम चीज़ें, प्रीवियस क्लास का परसेंटेज और ये जितना जो कुछ भी ये डेटा आप एक स्टूडेंट के बारे में है आपके पास, तो एक हज़ार स्टूडेंट्स का जो वो डेटा होगा उसको बोलते हैं डेटाबेस। जैसे दूसरी एग्जाम्पल हम लें आपको, जैसे मान लीजिए किसी शहर में या किसी सिटी में लोग रहते हैं, अब उन लोगों का name, father's name, date of birth, क्या एड्रेस है, ठीक है, क्या कास्ट है, क्या कैटेगरी है, क्या इनकम है, कितने बच्चे हैं, क्या ये सारी चीज़ें, इन सब का ये तो ये क्या हो गया, ये डेटा हो गया, और इन सब का जो कलेक्शन हो जाएगा दैट इज कॉल्ड डेटाबेस। तो इस चैप्टर में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि डेटाबेस कॉन्सेप्ट मतलब कि डेटा को कैसे हैंडल किया जाता है। मान लीजिए आपके पास दस करोड़ लोगों का डेटा है, उसको कैसे हैंडल करेंगे, क्या करेंगे, ठीक। तो ये हो गया आपका डेटाबेस कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट चैप्टर जो आता है आपका वो हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी एक सॉफ्टवेयर है, लेकिन आपको ये पढ़ना बहुत जरूरी है। माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ठीक, ये भी क्या है, ये भी एक तरह का सॉफ्टवेयर है, लेकिन एमएस ऑफिस में कई चीजें आती हैं, ठीक है। ये जब हम इस इसमें जाएंगे तब इसके अंदर हम डिटेल में जाएंगे तो एमएस वर्ड होता है, ठीक है, किस लिए यूज होता है ये बात करेंगे। एक्सेल होता है, किस लिए यूज होता है, पावर पॉइंट होता है, ठीक है, एमएस एक्सेस होता है, ठीक है। ये तमाम चीजें जो है इसको हम लोग जो भी जरूरी होगी आपके कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सिंपली टारगेट कर रहे हैं आपके एक दिन वाले जो एग्जाम है, one day exam, SSC CGL हो गया, CHSL हो गया, RRB हो गया, bank हो गया, और भी तमाम जो आप लोग के, अब तो काफ़ी चीज़ें, vdo हो गया, bdo हो गया, हर तरह के एग्जाम में Computer के बेसिक क्या अब अच्छे खासे क्वेश्चन आने लगे हैं, ठीक है। तो आपको इसलिए आने लगे हैं कि अब मैक्सिमम गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, या आप ये कह लीजिए कि लगभग सभी जगह पे Computer अब एक एसेंशियल चीज़ बन चुका है। आप कहीं भी जाएंगे आपको Computer पे काम करना आना चाहिए। तो काम करना आना चाहिए मतलब आपको उसकी नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज तब होगी जब आप उसका बेसिक पढ़े रहेंगे। तो ये जो हमारी Computer के लेक्चर की सीरीज शुरू हो रही है, ये बेसिकली आपके वन डे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आपका कम समय में अच्छी से अच्छी तैयारी करवा दे, उस पर्पज से ये सीरीज शुरू की जा रही है। ठीक है, तो ये हो गया Microsoft Office. Step by step ऐसे चैप्टर वाइज हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो आता है आपका, वो आता है डेटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। Data communication, data communication and networking. ठीक है, इसका एक ब्रीफ आइडिया हम आपको दे दें कि डेटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग। देखिए कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है? डाटा का आदान प्रदान। कोई भी इंफॉर्मेशन आप जब एक जगह से दूसरी जगह आप भेजते हैं, ठीक है, तो वो होता है डेटा कम्युनिकेशन। जैसे जिस चीज से आप सारे लोग आज के समय में, मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा होगा जो ईमेल नहीं जानता होगा, ठीक है ना भाई। अगर ईमेल नहीं जानता होगा तो फिर वो एंड्रॉयड मोबाइल कैसे यूज करेगा या कोई भी मोबाइल कैसे यूज करेगा। तो ये जो ईमेल है ये भी क्या है, ये भी एक तरह से डाटा कम्युनिकेशन का माध्यम है। मींस डाटा कम्युनिकेशन मतलब कैसे डाटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होता है, किस फॉर्म में होता है, कैसे पहले वो कन्वर्ट होता है, फिर बीच में क्या चैनल आता है, क्या माध्यम होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे डेटा कम्युनिकेशन में। एंड नेटवर्किंग का मतलब क्या हुआ? नेटवर्किंग का मतलब ये हुआ कि जिन दो जगहों के बीच में हम डेटा भेज रहे हैं या जिन कई लोगों के बीच में हम डेटा भेज रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए ये ए डाटा भेज रहा है किसको, बी सी डी ई, इन सबको। तो डाटा की, तो ये आपस में कैसे कनेक्टेड है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा कि हाउ दे आर, उनको जब हम लोग चैप्टर में जाएंगे तब बात करेंगे कि नोड्स बोलते हैं और ये बोलते हैं और स्टार नेटवर्क होता है और ये सारी चीजें, तो ये हम लोग उसमें डिस्कस करेंगे कि पहले बात तो डेटा कम्युनिकेशन मतलब कैसे डेटा ट्रांसफर होगा एक जगह से दूसरी जगह, उसके अंदर क्या प्रक्रिया होती है, और नेटवर्किंग मतलब जिन लोगों के बीच में डेटा ट्रांसफर हो रहा है वो लोग आपस में किस तरह जुड़े हुए हैं। क्लियर? तो that is called data communication and networking. उसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर हम लोग डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे जो सबसे जरूरी चीज है आज के समय में, जिससे किसी का काम नहीं चल रहा है, स्पेशली आफ्टर कोविड नाइन्टीन, वो है आपका internet and its services. Internet आज के समय में सारे लोग इससे, इंटरनेट एंड इट्स सर्विसेज, ठीक है, इंटरनेट क्या होता है, ठीक है, और इसमें कौन कौन सी सर्विसेज होती हैं, कैसे हम इसको यूज़ करते हैं, इसकी जो इसमें कौन कौन से टेक्निकल टर्म आते हैं, डब्ल्यू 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 क्या होता है, ठीक है, बॉड क्या होता है, ये सारी चीज़ें जो भी टेक्निकल चीज़ें हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो सारी चीज़ें हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। और उसके बाद लास्ट में हम लोग एक जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है इलेवन ट्वेल्व जो भी चैप्टर हो गया आपका, Computer सिक्योरिटी, क्योंकि ये सारी चीज़ें बेकार हो जाएंगी अगर Computer सिक्योरिटी, ठीक है ना, अगर ये सारी चीज़ें बेकार हो जाएंगी अगर हम जो भी डेटा ट्रांसफ़र कर रहे हैं या जो भी काम हम कर रहे हैं, हम डेटा नहीं ट्रांसफ़र कर रहे हैं, मान लीजिए अपने ही Computer पे काम कर रहे हैं, और अगर वो डाटा सिक्योर नहीं है, वो चीज़ हमारी सिक्योर नहीं है, ठीक है, कोई भी उसको अपना Computer खोल के देख सकता है, या Computer खोल भी लिया उसने तो भी उसके सारी चीज़ें, तो फिर वो बेकार हो जाएगा, ठीक है ना। ये डेटा Computer सिक्योरिटी इसीलिए इतना इम्पोर्टेंट है कि जैसे मान लीजिए आपने बहुत बढ़िया घर बनाया, बहुत अच्छे घर में रह रहे हैं, ठीक है, उसमें सारी चीज़ें, सारी सुख सुविधाएं चीज़ें उपलब्ध हैं, ठीक है, और मेन प्रॉब्लम क्या है कि उस घर में ताला नहीं लग पाता, तो ताला नहीं लग पाता तो उसके अंदर आपने जितनी भी अपनी इंपॉर्टेंट चीज़ें रखी हुई हैं, जैसे Computer के केस में जितना जो भी हमारा इंपॉर्टेंट डाटा रखा हुआ है वो सब अनसेफ है, और अनसेफ है तो फिर कौन रखना चाहेगा उसमें, तो इसीलिए Computer सिक्योरिटी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये इस तरह हम अपने पूरे Computer के सिलेबस को इन चैप्टर्स में डिवाइड करके, इन चैप्टर को हम अलग-अलग वीडियो लेक्चर में डिवाइड करके आपको जो है रेगुलरली लेक्चर्स पे आपको प्रोवाइड करेंगे, और आप होपफुली आप इसको अगर फॉलो करेंगे, ठीक है, तो आपको competitive एग्जामिनेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आई होप कि आपको ये वीडियो कंटेंट पसंद आया होगा। अगर आपको ये कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट लाइन में जाके कमेंट कर सकते हैं, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स का बेनिफिट हो। Thank you.